हेलो दोस्तों, हिंदी की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए मध्यप्रदेश की कला एवं संस्कृति से महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर हम करेंगे, ताकि आपकी जो आगामी परीक्षाएँ हैं मध्यप्रदेश की, उसके लिए ये प्रश्न बहुत ही फायदेमंद होने वाले हैं। चलिए अपने प्रश्न को शुरू करते हैं। बिनाकी नृत्य का संबंध किस वर्ग से है? तो ये जो नृत्य है ये किसानों के द्वारा जो है किया जाता है, तो इसका संबंध किसानों से है। मटकी नृत्य का प्रचलन किस क्षेत्र में है? तो इसका प्रचलन जो है मालवा क्षेत्र में है। अगला प्रश्न है, लावनी किस क्षेत्र का लोकगीत है? तो देखिए, आपको जो है मध्यप्रदेश का लोक साहित्य पढ़ना है, जिसके अंतर्गत लोकगीत भी महत्वपूर्ण आ जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इससे किस प्रकार के प्रश्न बनते हैं। तो लावनी जो है मालवा का गीत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो अटारी नृत्य बेगा में किया जाता है और भदम नृत्य भारिया में, हुलकी नृत्य मुरिया में, लेकिन सरहुल नृत्य जो है भीलों के द्वारा नहीं किया जाता, तो ये ऑप्शन हमारा गलत है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, प्रदेश में खराद कला से संबंधित जिलों का सही क्रम क्या है? तो कई बार जो है क्रमानुसार लगाना भी आ जाता है। तो देखिए, श्योपुर कला, बुदनी घाट, रीवा, मुरैना, ये इसका सही ऑप्शन है। चलिए नेक्स्ट जो है प्रश्न लेते हैं। तो यहाँ पे अगला प्रश्न है, कांसा धातु से बनी बटलोही यानी पात्र किस जिले में बनाई जाती है? तो ये सतना जिले में बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला काष्ठ कलाकृतियों के लिए प्रसिद्ध है? तो काष्ठ कला यानी लकड़ी से जो कलाकृतियां तैयार की जाती है, तो इसके लिए सीहोर प्रसिद्ध है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेवरा नमी किससे संबंधित है? तो ये भित्ति चित्र से संबंधित है। चलिए अगला प्रश्न है, भारत भवन का निर्माण कब किया गया था? तो ये किया गया था वर्ष 1982 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। मध्यप्रदेश संस्कृत अकादमी कहाँ स्थित है? तो आपको अकादमियां भी पढ़नी है, हालांकि ये चीजें जीके में आपकी कंप्लीट हो जाएगी बाकी चीजें, लेकिन जो हिंदी वाले से संबंधित है मैं उस प्रश्न को ले रही हूँ। तो ये आपके प्रश्न दोनों ही जगह काम आएंगे, जीके के लिए भी और हिंदी के लिए भी। तो यहाँ पे संस्कृत अकादमी जो है वो भोपाल में स्थित है। कालिदास अकादमी कहाँ स्थित है? तो ये उज्जैन में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मध्यप्रदेश साहित्य परिषद की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना जो है वर्ष उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश कला परिषद कहाँ स्थित है? तो ये भोपाल में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत अकादमी कहाँ स्थित है? तो ये भोपाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश हिंदी ग्रंथ अकादमी की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत भवन का डिजाइन किसने बनाया था? तो ये बनाया था चार्ल्स कोरिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध तबला वादक राजा चक्रधर सिंह की स्मृति में चक्रधर फेलोशिप किस विधा के लिए दी जाती है? तो ये शास्त्रीय नृत्य के लिए जो है दी जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कौन सा लोक नृत्य मध्य प्रदेश का नहीं है? तो बीहू जो है वो मध्य प्रदेश का नहीं है। अब बात करोगे ये कहाँ का है, तो बीहू जो है वो असम का नृत्य है। बाकी बात करें तो कर्मा, भगोरिया, राई ये सभी जो है मध्य प्रदेश की है, लेकिन बीहू जो है वो असम का नृत्य है। निम्न में से मालवा का लोक नृत्य है, तो मालवा का लोक नृत्य क्या है? तो वो है मटकी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
टाइप कर दो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में मालवा उत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है? तो मालवा उत्सव जो है वो इन सभी जगह पे, इदार, उज्जैन, मांडू, इन सभी जगहों पे मालवा उत्सव मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के निम्न समारोह व उनके स्थान में असंबंध को बताइए, तो जो इसका संबंध ना हो। ओरछा उत्सव टीकमगढ़, ये सही है। पद्माकर समारोह सागर, ये भी सही है। फिर इसके बाद नेक्स्ट है माखनलाल चतुर्वेदी समारोह होशंगाबाद, ये गलत है। सुभद्रा कुमारी चौहान समारोह जबलपुर, ये सही है। तो हमारा ऑप्शन सी है जो असंबंध है, संबंध नहीं है जिसका एक दूसरे से। चलिए नेक्स्ट है, काठी मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नाट्य है? तो काठी जो है वो निमाड़ का लोक नाट्य है। तो ये देख सकते हैं कि यही प्रश्न आपके उसमें भी काम आएँगे। चलिए नेक्स्ट है, प्रेम प्रसंग से संबंधित नृत्य कौन सा है? तो वो है बलमा। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश संस्कृत अकादमी की स्थापना कब की गई? तो ये की गई थी वर्ष उन्नीस सौ पचासी में। अगला प्रश्न है, बधाई क्या है? तो बधाई जो है वो बुंदेलखंड का लोकगीत है। तो इस प्रकार के प्रश्न जो है आपके यूनिट टेन हिंदी से भी बनते हैं, तो प्रश्न आपके दोनों ही जगह काम आ जाएँगे। चलिए नेक्स्ट है, मालवा अंचल का प्रसिद्ध लोक नाट्य है, तो वो है माच, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, नामपंथी गायन से संबंधित कौन सा कथन असत्य है? तो ये है, देखिए पहले सत्य कथन देख लेते हैं। इस गायन का क्षेत्र निमाड़ अंचल है, ये कथन सही है। इसे एकल गायन शैली में गाया जाता है, ये भी कथन सही है। इस गायन में कबीर के पद एवं भरथरी के पद गान शामिल है, ये भी सही है। फिर है यह साई काल का गायन है, तो ये कथन जो है वो गलत है।
ये सब मैंने जब आपको लोक साहित्य पढ़ाया था तब उसमें ये डिटेल्स मैंने बताई थी। और चलिए नेक्स्ट है, विश्व प्रसिद्ध भैरूगढ़ छिपा शिल्प किस ज़िले से संबंधित है? तो ये जो छिपा शिल्प है ये उज्जैन से संबंधित है। नेक्स्ट है, बुंदेलखंडी फाग गायन की विषय वस्तु क्या है? ये जो फाग के गीत गाए जाते हैं तो इसका संबंध राधा कृष्ण से है। ये देख सकते हैं कि जो लोक साहित्य होता है उससे किस प्रकार के या लोक गीत है उनसे संबंधित किस प्रकार लोक साहित्य के अंतर्गत लोकगीत, लोक नाट्य आदि सब कुछ आ जाते हैं। वहाँ का जो कल्चर है वो आ जाता है, संस्कृति है। तो यहाँ पर उससे जो प्रश्न बनेंगे तो ये आप देख सकते हैं।
है।
चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस गायन शैली की विषय वस्तु निर्गुणी दार्शनिक गीत है? तो निर्गुण गीत की बात करें तो ये लावनी में है।
हेड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ढिमराई है। तो ढिमराई क्या है? तो ढिमराई जो है बुंदेलखंड का लोक नृत्य है।
है।
तो आपको वहाँ के लोक गीत आदि के बारे में पता होना चाहिए कि किस प्रकार के गीत जो है वहाँ पे गाए जाते हैं या क्या चीजें वहाँ पे प्रसिद्ध है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, पगल्या किस अंचल से संबंधित है? तो पगल्या जो है वो मालवा से संबंधित है। नेक्स्ट है, विदेशिया गायन कहाँ प्रचलित है? तो विदेशिया गायन जो है वो बघेलखंड में प्रचलित है। नेक्स्ट है, महेश्वरी साड़ी उद्योग को स्थापित करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो ये अहिल्याबाई को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोन क्या है क्या है? तो ये भील जनजाति का एक लोक वाद्य है।
Free.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुआ या सुग्गा नृत्य किस भगवान की उपासना में किया जाता है? तो ये शिव पार्वती की उपासना में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चटकोरा नृत्य का संबंध किस जनजाति से है? तो ये कोरकू जनजाति से संबंधित है।
Free है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीना नृत्य को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो रीना नृत्य जो है वो तपाड़ी नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीना नृत्य किस त्योहार पर बैगा तथा गोंड स्त्रियाँ द्वारा किया जाता है? तो ये दीपावली पर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणगौर गर गणगौर प्रदेश के किस क्षेत्र का गायन है? तो गणगौर जो है ये निमाड़ क्षेत्र में गाया जाता है। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में अधिकांश समारोहों का आयोजन कौन सी परिषद करती है? तो जो ये समारोह वगैरह आयोजित किए जाते हैं ये मध्य प्रदेश परिषद के द्वारा जो है आयोजित किए जाते हैं, क्योंकि देखिए साहित्य परिषद तो साहित्य के करेंगे, अकादमी के द्वारा तो पुरस्कार वितरित किया जाएगा और भारत भवन भी इन्हीं से संबंधित है, तो मध्य प्रदेश परिषद के द्वारा जो है वितरण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस्ताद आमिर खान संगीत समारोह कहाँ होता है? तो ये इंदौर में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुर्लभ वाद विनोद समारोह मध्य प्रदेश में कहाँ आयोजित किया जाता है?
तो यहाँ ये बात करें तो ये जो वाद विवाद समारोह है ये भोपाल में आयोजित किया जाता है। यहाँ उत्तर आ, कुछ और ही लग गया है। चलिए, खजुराहो नृत्य समारोह कब शुरू किया गया था? तो ये शुरू किया गया था वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस गायक का जन्म मध्य प्रदेश में नहीं हुआ है? तो यहाँ पे उस्ताद अलाउद्दीन खां का जन्म जो है वो मध्य प्रदेश में नहीं हुआ है। बाकी गायकों की बात करें तो तानसेन, उस्ताद हाफिज अली खां और लता मंगेशकर, इन सभी का जन्म जो है मध्य प्रदेश में हुआ है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल स्थित रविंद्र भवन क्या है? तो ये एक सभागृह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माच किस क्षेत्र का मुख्य लोक लोक नाट्य है? तो ये मालवा का लोक नाट्य है। देश का सबसे बड़ा नृत्य उत्सव मध्य प्रदेश में कहाँ आयोजित होता है? तो सबसे बड़ा जो उत्सव है वो खजुराहो में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश उत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? तो ये खजुराहो में मनाया जाता है। बुंदेलखंड का मुख्य लोक नृत्य क्या है? तो बुंदेलखंड का जो मुख्य लोक नृत्य है वो है राई स्वांग। नेक्स्ट है, अमजद अली खां क्यों प्रसिद्ध है? तो ये गायन के लिए प्रसिद्ध है। निम्न में से कौन सा नृत्य एकल नृत्य है? तो मटकी नृत्य जो है वो एकल नृत्य है नृत्य है, यानी अकेले जो है मटकी लेके डांस किया जाता है। बेगा जनजाति द्वारा बारात की अगवानी पर किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? तो वो है परधोनी। अगला क्वेश्चन है, कालिदास समारोह कहाँ आयोजित किया जाता है? तो यहाँ इनमें से कोई भी नहीं है, यानी ना तो ये ग्वालियर में, ना भोपाल में, ना खजुराहो में। ये जो है अभी मैंने आपको बताया था। तो ये समारोह जो है उज्जैन में आयोजित किया जाता है, ठीक है। कहाँ आयोजित किया जाता है? उज्जैन में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य ऋतु चक्र से जुड़ा है? तो यहाँ पर जो ऋतु चक्र से, ऋतुओं से जुड़ा हुआ है वो है कर्मा। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि कौन सा नृत्य किस भाव से या किस लिए जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस कवि का नाम रामचंद्र द्विवेदी था? तो इसमें से कवि प्रदीप का जो नाम है वो रामचंद्र द्विवेदी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? दादरिया बुंदेलखंड ये सही है, लावनी बघेलखंड ये गलत है, बम्बुलिया बुंदेलखंड सही है, रेलो गीत भील कोरकू ये सही है। तो लावनी जो है अभी हमने देखा था, ये बघेलखंड के लिए नहीं प्रसिद्ध है, बल्कि ये बुंदेलखंड में बोला जाता है। चलिए ठीक है, बघेलखंड में कौन सा गायन प्रचलित है? तो बघेलखंड में देख सकते हैं बिरहा गायन, विदेशिया गायन, बसदेवा गायन। तो ये सभी गायन जो है बघेलखंड में प्रचलित है, ठीक है। और लावनी जैसा मैंने बताया बुंदेलखंड में। मध्य प्रदेश शासन द्वारा संगीत के क्षेत्र में दी जाने वाली फेलोशिप कौन सी है? तो वो है अलाउद्दीन खां। अमृता शेरगिल फेलोशिप किस क्षेत्र में दी जाती है? तो ये दी जाती है ललित कला के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गजानन माधव मुक्तिबोध फेलोशिप का क्षेत्र क्या है? तो देखिए मुक्तिबोध जो है वो संगीत के क्षेत्र से तो संबंधित नहीं है, क्योंकि ये साहित्य क्षेत्र से संबंधित है, तो यहाँ पर इसलिए इनका संबंध किससे आ जाएगा? साहित्य से, ठीक है। पिथौरा भित्ति में मुख्यतः किसका चित्रांकन होता है? तो यहाँ पर घोड़ों का चित्रांकन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी फेलोशिप रूपंकर कला के क्षेत्र में दी जाती है? तो वो है चक्रधर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विष्णु चिंचालकर कौन थे? तो ये एक चित्रकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन चित्रकार नहीं है? तो यहाँ पर देख सकते हैं कि कमल वशिष्ठ जो है वो चित्रकार नहीं है, बाकी कौन है? तो मकबूल फिदा हुसैन, नारायण श्रीधर और राजा राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन रंगकर्मी नहीं है? तो इनमें से जगदीश स्वामीनाथन जो है वो रंगकर्मी नहीं है, बाकी बंसी कोल, नरहरि पटेल और विभा मिश्रा ये तीनों रंगकर्मी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घड़लिया पर्व कहाँ मनाया जाता है? तो ये मालवा में मनाया जाता है। नेक्स्ट है, बुंदेलखंड में प्रचलित ढोला ढोला मारू की कथा मूलतः कहाँ का लोकनाट्य है? तो ये राजस्थान का है और आपने राजस्थानी साहित्य के अंतर्गत ढोला मारूरा दूहा पढ़ा भी है, तो यहाँ पर ये देख सकते हैं ये कहाँ से संबंधित है, राजस्थान से। नेक्स्ट है, निम्न में से किस नृत्य को देखना पुरुषों को वर्जित है? तो देख सकते हैं ऐसा कौन सा नृत्य है जो पुरुष नहीं देख सकते, तो वो है जिंदबा। नेक्स्ट है, पीमा फल्या किस चित्र के श्रेष्ठ चित्रकार हैं? तो ये पिथौरा के चित्रकार है। नेक्स्ट है, संजा व मामूलिया किस क्षेत्र के पर्व है? तो ये मालवा और बुंदेलखंड के पर्व है, त्योहार है। मध्य प्रदेश के रंगकर्मी बाबा डिके का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म नीमच में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीवा के नरेश द्वारा आनंद रघुनंदम रचना की ख्याति किस कारण से है? तो ये पहले जो है नाटक के रूप में लिखा गया था, इसलिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, बधाई नृत्य किस क्षेत्र का नृत्य है? तो बधाई नृत्य जो है इनमें से कहीं का भी नहीं है, ये जो है बुंदेलखंड का नृत्य है।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन बुंदेलखंड की लोक चित्र का रूप नहीं है? तो वो है चित्रावण। बघेलखंड का पारंपरिक लोक नाट्य कौन सा है? तो वो है छाहुर। नेक्स्ट है, निम्न में से किस अकादमी ने चित्रकूट में एक शोध संस्थान की स्थापना की है? तो चित्रकूट में जो शोध संस्थान की स्थापना की गई है वो है तुलसी अकादमी के द्वारा। बहलोल लोक नाट्य किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये बघेलखंड से संबंधित है। नेक्स्ट है, मांडवा क्या है? तो मांडना जो है ये पूर्ण चित्रकला विद्या है। ईरत क्या है? तो ईरत जो है निमाड़ की प्रसिद्ध चित्र भित्ति चित्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नाट्य विवाह के बाद खुले मंच पर किया जाता है? तो नौटंकी जो है वो मंच पर किया जाता है। हिंगोला किस अवसर पर किया जाता है? तो ये त्योहारों और उत्सवों पर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लावनी लोकगीत कब गाए जाते हैं? तो लावनी जो है वो सुबह में गाए जाते हैं और वहां पे आपने देखा था कि ऑप्शन में क्या था कि ये शाम को गाए जाते हैं, तो ये शाम को नहीं बल्कि सुबह में गाए जाते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से असंगत युग्म पहचानिए। भवाई अलीराजपुर ये सही है, नौटंकी बघेलखंड ये भी सही है, सैतम जो है वो बालाघाट में नहीं है, ये कथन गलत है, ढांढल बैतूल ये भी कथन सही है, लेकिन हमारा उत्तर क्योंकि हमें असंगत पहचानना है तो हमारा उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, सरहल नृत्य में उरांव जनजाति द्वारा किस वृक्ष की पूजा की जाती है? तो इसमें जो है साल वृक्ष की पूजा की जाती है। नेक्स्ट है, कलसा नृत्य के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो सत्य कथन ढूंढना है तो बघेलखंड के अहीरों एवं गरेड़ियों द्वारा जो है कलसा नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट है, जवारा क्या है? तो जवारा जो है धार्मिक गीतों पर किया जाने वाला एकल शैली नृत्य है। नेक्स्ट है, मांडल्या क्या है? तो मांडल्या जो है निमाड़ अंचल का महिला परक एक समूह नृत्य है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि समूह नृत्य वगैरह जो कौन से कहाँ किए जाते हैं, इस संबंध में प्रश्न है। नेक्स्ट है, काठी नृत्य निम्न में से किस अवसर पर किया जाता है? तो ये देव प्रबोधिनी एकादशी से लेकर महाशिवरात्रि तक जो है ये नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो हमें नहीं है वाला ढूंढना है। तो नागपंथी गायन निमाड़ में किया जाता है, सही है। भरथरी गायन मालवा में किया जाता है, ये कथन हमें गलत है। आला गायन बुंदेलखंड में ये सही है, मसाव्या गायन बघेलखंड ये भी सही है। यहाँ पे हमें गलत कथन ढूंढना है तो हमारा ऑप्शन है बी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट है, बेरायता क्या है? तो बेरायता जो है बुंदेलखंड का लोकगीत है। घोटुल पाटा गीत के संदर्भ में क्या सत्य है? तो ये जो है मुड़िया आदिवासियों का प्रमुख लोकगीत है। चलिए नेक्स्ट है, परधौनी नृत्य कब किया जाता है? तो ये विवाह के अवसर पर जो है परधौनी नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य बघेलखंड के अहीरों एवं गरेड़ियों द्वारा बारात की अगवानी पर किया जाता है? तो कलसा नृत्य जो है बघेलखंड के अहीरों व गरेड़ियों द्वारा किया जाता है जब बारात आती है, ठीक है। नेक्स्ट है, गम्मत लोक नाट्य निम्न में से किस अवसर पर किया जाता है? तो गम्मत लोक नाट्य जो है वो नवरात्रि के अवसर पर, होली के अवसर पर, गणगौर के पर्व पर, यानी कि इन सभी पर्वों पर किया जाता है। रहस किस अवसर पर किया जाता है? तो ये भादों में कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर रहस जो है वो किया जाता है। नेक्स्ट है, बहलोल क्या है? तो बहलोल जो है बघेलखंड का लोक नाट्य है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी लोक चित्रकला भादो माह की नवमी को सुहागिन स्त्री द्वारा बनाई जाती है? तो वो है नेउरा नमी, ठीक है। नेक्स्ट है, संत सिंगा जी के भजनों के संबंध में क्या सत्य है? तो खेती एवं गृहस्थी संबंधी प्रतीकों के साथ गायन किया जाता है, सही है। समूचे निर्माण अंचल में गायन किया जाता है, उच्च स्वर में एकल एवं समूह गायन शैली, तो ये सारे ही कथन सही है संत सिंगा जी के भजन के संबंध में। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा गीत गायन आत्मा, गीत गायन आत्मा की अमरता तथा शरीर की क्षणभंगुरता से संबंधित है? तो इसमें से कायाखो गीत जो है, देखिए शरीर की क्षणभंगुरता, अब इससे याद रखिएगा कि शरीर की, तो काया मतलब क्या है? शरीर, और क्षणभंगुर यानी कुछ समय के लिए, तो यहाँ पे खो शब्द का प्रयोग हुआ है, यानी खोना, काया खोना, एक तरीके से आप इस चीज को याद रखिएगा, शरीर की, शरीर की क्षणभंगुरता, तो ऐसे आप याद रख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ये थे सौ प्रश्न जो कि हमारी लोक संस्कृति से संबंधित थी, मध्य प्रदेश की जो लोक संस्कृति है उससे संबंधित। तो यूनिट नाइन के लिए या फिर हम कह सकते हैं यूनिट टेन, यूनिट टेन में क्योंकि आपको लोक साहित्य पढ़ना है तो उसके अंतर्गत ये सभी प्रश्न आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण थे। तो आप सभी को ये प्रश्न कैसे लगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और चैनल पे नए हैं तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी करिएगा ताकि आगे भी आपको इसी प्रकार से वीडियोस मिलती रहे। धन्यवाद।